Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है 20 अगस्त, बात करेंगे yes bank के बारे में। आज yes bank में हम एक पैटर्न को डिस्कस करेंगे जो एक बुलिश पैटर्न है और वो आपको जानना चाहिए, क्योंकि वही आपको बताएगा कि यहाँ पर आपको क्या Target देखने के लिए मिलने वाले हैं, क्योंकि तेज़ी यहाँ पर किस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगी, उस सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो पैटर्न आपको देखने के लिए मिलने वाला है वो Cup and Handle Pattern है। क्योंकि यहाँ अगर आप देखेंगे तो बेसिकली एक Cup बन रहा है और साथ ही उसका एक हैंडल भी बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जो आज की तारीख में हमने देख लिया है। तो यहाँ पर एक कंफर्म है कि एक Cup and Handle Pattern बन रहा है और ये अपने आप में एक बुलिश सिग्नेचर होता है। ये किस तरीके से काम करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो बेसिकली इसका जो हैंडल है उसकी जो डेप्थ है, अगर आप इसको देखेंगे तो ये इसका पहला Target होगा, यानी कि जो पहला Target आपको दिखाई पड़ेगा जब यहाँ पर देखिएगा जो इसकी नेक लाइन है, यानी कि नेक लाइन वो लाइन है जो कि इसका एक रेजिस्टेंस लाइन है, यानी कि इसको निकालने के बाद ही आपको यहाँ पर एक Breakout देखने के लिए मिलेगा जो तकरीबन देखिएगा 17.05 यानी कि सत्रह रुपये पाँच पैसे के लगभग है, जहां आपको एक Breakout जब दिखाई देगा तो वहीं से ही आपको यहां पर एक बड़ी तेजी देखने के लिए मिलेगी। यानी कि जब हम तकरीबन सत्रह, अ, रुपये पाँच पैसे को निकालेंगे तो यहाँ पर जो पहला Target हमको देखने के लिए मिलेगा वो तकरीबन देखिएगा बीस रुपये का होगा। तो आपको पहला Target पत-, पता चल चुका है जो कि बीस रुपए का है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर जो डेप्थ है इसके Cup की वो तकरीबन देखिएगा यहाँ पर इसके दूसरे Target को बताती है जो यहाँ पर देखिएगा तकरीबन बाईस रुपए अस्सी पैसे के लगभग है। यानी कि यहाँ पर तय है बाईस रुपए अस्सी पैसे जाना बिल्कुल तय है। जब हमको सत्रह रुपए पाँच पैसे का यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो टूटता हुआ दिखाई पड़ेगा और यहाँ पर एक Breakout देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर आपको किन बातों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए Breakout सिर्फ आपको ये नहीं देखना है कि सत्रह रुपए पाँच पैसे निकल चुका है, आपको ये भी देखना है कि यहाँ पर एक अच्छा खासा वॉल्यूम डेवलप होना चाहिए और अच्छी खासी एक मजबूत बार बननी चाहिए, तभी यहाँ पर Cup and Handle Pattern जो है वो पूरी तरीके से बनेगा। और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि Cup and Handle Pattern एक ऐसा पैटर्न है जो पब्लिक डोमेन में पहले से ही मौजूद होता है, यानी कि हर कोई इसको आसानी से पहचान लेता है। तो देखिए कभी-कभी यहाँ पर उल्टी ट्रेडिंग भी करी जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो मैक्सिमम प्रॉफिट बनाने के लिए ट्रेडिंग में उल्टा खेलते हैं रिटेल निवेशक के। तो आपको इस चीज़ को समझना है कि यहाँ पर अगर आपको एंट्री लेनी है Breakout देखने के बाद तो आप इस चीज़ को पूरी तरीके से कंफर्म कर लेना कि यहाँ पर वॉल्यूम किस तरीके का आ रहा है। यहाँ पे एक मजबूत कैंडल बननी चाहिए, सत्रह रुपये पाँच पैसे को जो सही से निकाले तो वहां पर कंफर्म होगा कि Cup and Handle Pattern पूरी तरीके से बन गया है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। बहरहाल हमने जो आरएसआई आपसे डिस्कस किया था जहां पे देखिएगा हमको पहले ये चीज़ देखने के लिए मिली थी कि 45 के आरएसआई पर एक रेजिस्टेंस है और नीचे तकरीबन 37 के लगभग हमको एक सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले हमने 45 के आरएसआई पे एक रेजिस्टेंस देखा और अभी देखिएगा हम जस्ट उसके ऊपर निकल चुके हैं और शायद थोड़ा सा यहाँ पर स्टे करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं एक आपको बुलिश सिग्नल दे रहा है, जो बता रहा है कि यहाँ पर देखिएगा तेजी थमी नहीं है। बहरहाल अगर आप nse पर जाकर आज की तारीख में देखेंगे तो सिचुएशन क्या है जरा वो मैं आपको बता देता हूं। तो यहां पर जो हमारी क्लोजिंग है वो महज 5 पैसे की कमजोरी के साथ काम कर रही है, जहां पर अभी भी देखिएगा four lakh fifty eight thousand से ज्यादा क्वांटिटी बाइंग में लगी हुई है, तकरीबन 40 करोड़ से ज्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जिनमें से 15 करोड़ से ज्यादा क्वांटिटी आपको डिलीवर होती हुई नजर आ रही है, यानी कि अड़तीस प्रतिशत से ज्यादा क्वांटिटी आपको यहां पर डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ रही है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर एक न्यूज थी कल की तारीख में, चूंकि yes bank ने पूरी तरीके से एग्जिट किया है सीजी पावर को, तो ये सारी चीजें हैं जिनको आपको समझना है और इसके साथ काम करना है। बेसिकली yes bank में अभी भी तेजी बनी हुई है। आपको यहां पर काम कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया है। आपको Breakout का ध्यान रखना है सत्रह रुपए पांच पैसे पर, जो कि देखिएगा एक अच्छी खासी कैंडल होनी चाहिए, उसका अच्छा वॉल्यूम होना चाहिए, तभी आप यहां पर एंटर करिएगा, तभी यहां पर Cup and Handle Pattern पूरी तरीके से बनेगा। बहरहाल हमने ये भी देख लिया कि आरएसआई के ऊपर यानी कि 45 के आरएसआई के ऊपर हम स्टे कर रहे हैं और हल्की हल्की हमको यहां पर स्ट्रेंथ देखने के लिए मिल रही है। साथ ही अब आगे जब एक मजबूत Breakout देखने के लिए मिलेगा तभी हमें पता चलेगा कि यहां पर जो रेंज वाकई में शिफ्ट हुई है 40 टू 60 वाली, वो साइडवेज में काम नहीं करेगी, क्योंकि यहां पर पैटर्न भी बन रहा है, यानी कि ये एक अप ट्रेंड में काम करता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा और यहां पर तेजी एक्सटेंड करती हुई दिखाई पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद मैं वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूं। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू।